गुड मॉर्णिंग गाइस कैसे हो आप सब ठीक होंगे तो आज मैं रिव्यू करने वाला हूं अपने अपॉलू S1 अलफा टायर्स का जो मैंने पैर लगवाय था टू वीक्स मैं लब टू वीक्स का पहले समत का रिव्यूनर्स वाला कि यह और आपको लगाना चЫSE हर न לא अपकी वीडियो में इस वारे में आपको रिवियू वाला हूं तो आज अपने दो तिन करते हैं ग्रिप की ग्रिप की बात करेंड़ तो इस टायर में बहुते रहनंदार है और रेडियल तो देने चीए आगे और पिछे तो जो ग्रिप की बात करें तो ग्रिप तो बहुत ही शानदार है मैंने इसको लीन वगर अगर आपने मेरे पिछली वीडियो में देखा होगा सोट्स वगरे में देखा होगा मलब कि कॉन्फिडेंस में कोई भी कमी नहीं है इसके साथ क्यसा घ्रिपे अगर सर्फेस के साथ जितना अँच्छा घ्रिप होगा उतने इस अच्छी आपकी उठेगी अदर्वाइस आपका बाइक का जो टायर है थोड़ा साभी इसकीड हुआ सफिस के साथ तो आपकी वीली नहीं हो पाएगी तोड़ी सी वीली उठेगी लेकिन इससे मेरे गाड़ी पर मैंने वीली भी करी है आपने देखा होगा तो अवरोल पर्फेमेंस बहुत ज्यादा अच्छा मेरे को लगा तो जो प्रैसिंग की बात करूं तो यह टायर मुझे पड़ा है 35 का और यह जो आप मार्केट में लेने जाओगी इसका प्रैस मेरे को नहीं पता मलब की ओनलाइन का नहीं पता मैंने लगवाया जाके लिगी ओनलाइन मेंने तुनाए कि भाई लोकल वगएरा टायर्स मलब की डुब्लिकेट वगएरा देते तो मेरे को तोड़ सब्सक्राइब के लगवाया है वही पुराना साइज वाला एंग यह नोन रेडियल लगवाने जाता तो बहुत ही ज्यादा मेंगा था तालीस होगा तो गाइस इसका पर्फॉम्स बहुत अच्छा है मेरे बजट के कारण मैंने यह लगवाया है नहीं तो मैं 110 लगवाने इसका पर्फॉम्स बहुत अच्छा ब्रेकिंग भी बहुत शांदार है इसकी और क्या बता हूं मैं ब्रेकिंग के मामले में तो दोनों टायर सब हो लगे तो बहुत ही जांदार ग्रिप देते हैं अगर आप इसका एक नेक्स्ट वर्जन भी महलाब कि इसका जो एडवांस सब्सक्राइब आता है अपोलो लगवाना चाहते हैं तो लगवालना बट वह थोड़ा सा फोस्टी है वाट उसमें जो पेटन्स रहते हैं ना बने वे टायर में आपको डिस्पले पर फोटो दीख रहे होगी जो पेटन्स बने होते हैं वह मेरों को बहुत ही शांदार सब्सक्राइब करीबन 500 किलोमेटर चला लिए तभी मैं आपको रिव्यू करवा रहा हूं क्योंकि मैंने इसको टोपेंड विगया डेड़ सो बगाया एंड लीन वगेरा करा स्टोपिंग पावर देखी एंड इस्टोपी वगेरा करने को सिस्की स्टोपी तो मुझसे नही कि गाड़ी खड़ी हुजाती है जगे पे मेरे को डर लगते है तो अटापी में मैं जो भी बताता हूं सची बताता हूं कि अवर्वर बाइक का परफॉरमेंस है अमलब की टायर का परफॉरमेंस है वो बहुत ही जादा अच्छा है एंड जो मेरे को जो दोनों पैर पड़े है तायर के वो फिछ उला पड़ा है पैंटिस हो का एंड़ फिट्वर पड़ा है वो सम्तिंग 1889 सो का पड़ा है तो ट हुआ । आगर पसंद आया हूं तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्स्राइब कर देना यह से इसे चैनल पे ने रहा हो तो फिलते हैं नाएक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए और राइट सेफ दोरो मेरे काना है सेफटी जरूरी है, सेफटी जरूरी स्लिए मने टायचेंद करा लिये कि ब्रेकिंग अच्छी होनी ही चाहिए और गृप अच्छी होनी ही चाहिए तो बाइबाइबाइब आफ आफ और नाइस गया तो गाइज इस वीडियो में एक पाइच जो हनना चाहता हूं बगवान भी चाहता है कि आपको तो इंफरमेसिन इला है अभी अभी यज़्ट बारिस आहा हूं जैसे कि आप बार मुझा देशकते हैं तो जो बारिस पर जो टायर का जो रहता है इसका तायर की परफॉमेंस बहुत ही शांदार जदा भी गिली हो रिकेट है तो मुले की पर और ब्रेकिंग बता दिया बार इसमें बता दिया और विली वगेरा हो जाती है मैंने आपको सब कुछ इंफरमेशन देदी तो अब कुछ बाकी नहीं देगे बताने को तो वैस अब रियल में वीडियो को एंड गरूता है जाल बाकी नहीं एंड बता है I'm still hiding on my seat